एक, मंदिर से कुछ दूरी पर जमीन में टाइम कैप्सूल दबाया जाएगा, जिससे कि अगर सालों बाद मंदिर के बारे में कुछ जानकारी लेना हो तो ली जा सकती है। दो, मंदिर को उन ईंटों से बनाया जाएगा जिनके ऊपर श्री राम नाम अंकित है और इन्हें रामशिला भी कहा जाता है। तीन, मंदिर का निर्माण प्राचीन पद्धति से किया जाएगा, इसलिए मंदिर में कहीं भी स्टील या लोहे का इस्तेमाल नहीं किया जाएगा। चार, सोमपुरा आर्किटेक्ट ने मंदिर का डिजाइन बनाया है। सोमपुरा का यह परिवार हजारों सालों से मंदिर और भवन निर्माण में पारंगत है। पाँच, कर्नाटक की अंजनी नामक पहाड़ी, जहां पर भगवान हनुमान का जन्म स्थान बताया गया है, वहां से पत्थर लाकर मंदिर निर्माण में सहयोग किया जाएगा। छह, पच्चीस सौ से अधिक स्थानों से मिट्टी एकत्रित करके मंदिर में लाई जाएगी। सात, देश के अलग अलग नदियों का पानी भी इस्तेमाल किया जाएगा तथा कुछ स्वच्छ कुंडों का पानी इस्तेमाल किया जाएगा। आठ, भारत से लोग मंदिर निर्माण में सहयोग करेंगे और पूरे भारत से सोने और चांदी की ईंटें मंदिर निर्माण के लिए आई हैं। नौ, पूरे मंदिर को वास्तुशास्त्र को ध्यान रखते हुए बनाया गया है। दस, भगवान राम के अलावा भी कई देवी देवताओं की मूर्तियां मंदिर में स्थापित की जाएगी। ग्यारह, एक बार में सिर्फ मंदिर भवन में दस हजार से अधिक श्रद्धालु समाहित होकर रामलला के दर्शन कर पाएंगे। बारह, ram mandir दो मंजिला बनेगा, जिसकी ऊंचाई 128 फीट, लंबाई दो सौ अड़सठ फीट और चौड़ाई 140 फीट है। मंदिर के भूतल पर आसपास के डिजाइन में भगवान राम की कहानी, उनके जन्म और उनके बचपन को दर्शाया जाएगा। तेरह, ram mandir पूरी तरह से पत्थरों से बनाया जाएगा। मंदिर के निर्माण में स्टील या लोहे का उपयोग नहीं किया जाएगा। यहाँ तक कि निर्माण परियोजना के पर्यवेक्षक अनुभाई सोमपुरा ने घोषणा की कि लोहे के बजाय तांबा, सफ़ेद सीमेंट और लकड़ी जैसे अन्य तत्वों का उपयोग किया जाएगा। चौदह, भूकंप के लिहाज से उत्तर प्रदेश संवेदनशील जोन फोर में आता है, मगर अयोध्या समेत अवध का यह हिस्सा जोन थ्री में है। बाकी हिस्से की अपेक्षा खतरा यहाँ कुछ कम है, इसीलिए ram mandir को रिएक्टर स्केल मापन पर आठ से दस तक का भूकंप सहने लायक बनाया जाएगा। पंद्रह, ayodhya ram mandir के निर्माण के बारे में सबसे दिलचस्प तथ्यों में से एक नींव का लेआउट है, जिसे तोसी फाइव ए सेवन क्षेत्रों से आई पवित्र मिट्टी का उपयोग करके बनाया गया है। उदाहरण के लिए झांसी, बिठूरी, यमुनोत्री, हल्दी घाटी, चित्तौड़गढ़, शिवाजी का किला, स्वर्ण मंदिर और कई अन्य पवित्र स्थान इसकी नींव में योगदान करते हैं। सोलह, ram mandir अपनी डिजाइन संरचना के अनुसार भारत का सबसे बड़ा मंदिर होने जा रहा है।
मंदिर को डिज़ाइन करने वाले सोमपुरा परिवार ने यह भी चर्चा की थी कि यह डिज़ाइन 30 साल पहले चंद्रकांत सोमपुरा के बेटे आशीष सोमपुरा ने बनाया था। परिवार के अनुसार अट्ठाईस हजार वर्ग फुट क्षेत्र के साथ मंदिर की ऊंचाई लगभग एक सौ इकसठ फीट तक पहुंचती है। सत्रह पाँच अगस्त को पवित्र समारोह में एक नींव लेआउट के साथ एक विशेष पवित्र जल था, जिसमें पूरे भारत की 150 पवित्र नदियों का पवित्र जल था। इन नदी जल का संयोजन दो भाइयों, शब्द वैज्ञानिक महाकवि त्रिफला और राधेश्याम पांडे के परिवार से हुआ। इस पवित्र जल का संयोजन तीन समुद्रों, आठ नदियों और श्रीलंका की मिट्टी का मिश्रण है। इसके अतिरिक्त मानसरोवर जल भी इस संयोजन का एक हिस्सा था। इसके साथ ही पश्चिम जैंतिया हिल्स में 600 साल पुराने दुर्गा मंदिर का पानी, मिनतांग और मिंदु की नदी का पानी भी पवित्र जल मिश्रण का हिस्सा था। अठारह पहली मंजिल पर डिजाइन संरचना भगवान राम के दरबार को चित्रित करेगी। मंदिर की सबसे अनोखी विशेषताओं में से एक है निर्माण में बंसी पहाड़पुर गुलाबी बलुआ पत्थर का उपयोग, जिसे राजस्थान के भरतपुर से एकत्र किया गया था। साथ ही रिपोर्ट में दावा किया गया है कि 360 खंभे विशेष रूप से नागर शैली के डिजाइन के साथ बनाए जाएंगे। इस बीच सत्तावन एकड़ भूमि में एक मंदिर परिसर शामिल होगा और 10 एकड़ भूमि मंदिर निर्माण के लिए होगी। शेष क्षेत्र में ram mandir के आसपास के चार छोटे मंदिर होंगे। उन्नाइन भगवान राम की पावन जन्मभूमि अयोध्या पवित्र सप्तपुरियों में से एक है। अयोध्या के अलावा मथुरा, माया, हरिद्वार, काशी, कांची, अवंतिका, उज्जैनी और द्वारका पवित्र सप्तपुरियों में शामिल हैं। बीस ram mandir ने अयोध्या में एक महत्वपूर्ण छाप छोड़ी है, एक ऐसी जगह जो अब उन लोगों पर एक महत्वपूर्ण छाप छोड़ेगी जो पहले इसके बारे में नहीं जानते थे। भगवान श्री राम के लिए एक लाइक तो बनता है। बोलो जय श्री राम।